ये है पुराने समय की भूली बिसरी बाइक्स, देखकर दिल खुश हो जाएगा। नमस्कार दोस्तों, आज के समय में इंडियन ऑटोमोबाइल मार्केट में कई बाइक्स आती हैं और चली भी जाती हैं, लेकिन हमारे दिमाग पर वो छाप नहीं छोड़ पाती हैं जो 80s और 90s की बाइक्स छोड़ा करती थी, है ना? क्योंकि उस समय भले ही विकल्प कम हो, लेकिन जितनी भी बाइक्स मौजूद थी ना, सब एक से बढ़कर एक थी। उस वक्त हर युवा का सपना होता था कि वो जिंदगी में एक बार अपनी पसंद की Bike जरूर खरीदे। पिछले महीने हमने कुछ ऐसी ही Legendary bikes पर वीडियो बनाया था और आपने उसे इतना पसंद किया कि आपकी रिक्वेस्ट पर आज हम लेकर आए हैं उसी सीरीज का पार्ट 2, जिसमें हम 80 और 90 के दशक की 10 फॉरगॉटन बाइक्स के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, रॉयल एनफील्ड, एस्कॉर्ट्स, SD, hero और बजाज कुछ ऐसी मेजर कंपनीज ने आजादी के बाद शुरुआती दिनों में देश के ऑटोमोबाइल सेक्टर में मेजर रोल प्ले किया था। तो आइए सबसे पहले जानते हैं एस्कॉर्ट्स कंपनी की फॉरगॉटन बाइक्स के बारे में। राजदूत GTS 175। 1962 में एस्कॉर्ट कंपनी ने जब इंडियन ऑटोमोबाइल सेक्टर में कदम रखा तो उन्होंने अपनी छोटी और पावरफुल Bike राजदूत GTS 175 को लॉन्च किया, क्योंकि उस वक्त देश में सिर्फ रॉयल एनफील्ड और SD जैसी भारी भरकम बाइक्स ही बिका करती थी। इसलिए कंपनी को लगा कि उनकी Bike लॉन्च होते ही बिकना शुरू हो जाएगी। हालांकि शुरुआत में इस Bike को बिल्कुल अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिला। फिर साल 1973 में ऋषि कपूर की फिल्म बॉबी रिलीज हुई, जिसमें वो राजदूत Bike चलाते हुए नजर आए थे। और जैसे ही ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर साबित हुई, एस्कॉर्ट्स कंपनी की तो किस्मत ही बदल गई, क्योंकि देश का हर नौजवान सड़क पर ऋषि कपूर की स्टाइल में राजदूत Bike को दौड़ाने की ख्वाहिश रखने लगा, जिससे GTS 175 की बिक्री तेजी से बढ़ गई। हालांकि 1983 आते आते इस motor cycle की सेल्स गिरकर बिल्कुल ना के बराबर हो गई और कंपनी को मजबूरी में इसका प्रोडक्शन फिर आखिरकार बंद करना पड़ा। राजदूत 80 और 90 के दशक में जिस Bike ने रॉयल एनफील्ड बुलेट को असल में कड़ी टक्कर दी थी, वो थी राजदूत, जो अपनी ड्यूरेबिलिटी और रिलायबिलिटी की वजह से लॉन्च होते ही इतनी ज्यादा लोकप्रिय हो गई कि हर किसी को पसंद आने लगी। यहां तक कि भारत सरकार ने अपने एग्रीकल्चरल डिपार्टमेंट के कर्मचारियों और ऑफिसर्स को देने के लिए राजदूत Bike को ही चुना, ताकि वो कच्चे रास्तों से गुजरते हुए आसानी से दूर दूर के गांव तक पहुंच सकें। वहीं सिविल इंजीनियर्स भी अपने ऊबड़ खाबड़ रास्तों से कंस्ट्रक्शन साइट तक पहुंचने के लिए इस दमदार Bike का इस्तेमाल करते थे। इसके अलावा दूध का काम करने वाले लोग भी इस Bike पर अपने कई केन बांधकर गलियों में घूमा करते थे और दूध बेचते थे। हालांकि फिर 1985 के बाद 100cc की बाइक्स लॉन्च होने लग गई और लोगों ने सस्ती 100cc की बाइक्स की ओर अपना रुख मोड़ना शुरू कर दिया, जिस वजह से 1990 के आसपास सड़कों से एक बार फिर से राजदूत बाइक्स गायब होने लगी थी और कंपनी ने इसे डिसकंटिन्यू कर दिया था। लेकिन आज भी कई पुरानी Bike के शौकीन ग्राहकों ने इस Bike को संभाल कर रखा है।
आपके पास है क्या? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। चलिए दोस्तों, अब रॉयल एनफील्ड की पुरानी यादों में बसने वाली बाइक्स की बात करते हैं। रॉयल एनफील्ड bullet 350 यानी 350। हाँ, हमें पता है कि आज भी आप में से कई लोग ना बुलेट के दीवाने हैं, मैं भी हूं यार। लेकिन हम बात करते हैं 1955 में लॉन्च हुई पहली बुलेट 350 यानी 350 के बारे में, जिसमें 350 सीसी का आयरन बैरल इंजन दिया गया था, जो कि 4 स्पीड गियर बॉक्स से लैस था। और 1962 आते आते इस Bike का हर कंपोनेंट मेड इन इंडिया बन चुका था। और शुरुआत से ही देश के युवाओं से लेकर आर्मी तक ये motor cycle हर किसी के दिल पर राज करती थी। Royal Enfield mini Bullet. Performance bikes के सेगमेंट में रॉयल एनफील्ड ने इतना बड़ा नाम कमाया है कि अपने आसपास देखकर आपको एक न एक रॉयल एनफील्ड Bike जरूर दिख जाएगी। लेकिन भारी वजन की वजह से हर कोई इन बाइक्स को चला नहीं पाता। इसी समस्या के समाधान के लिए 1980 में कंपनी ने मिनी बुलेट Bike लॉन्च की थी। 200 सीसी के इंजन वाली इस Bike का वजन बुलेट 350 से यानी कि 350 से काफी कम था। लेकिन इस Bike को ग्राहकों से उतना प्यार नहीं मिला और 1983 में कंपनी ने इस motor cycle का प्रोडक्शन बंद कर दिया। यानी अगर आपको ये वाली जो दुर्लभ Bike है वो अगर दिख जाए ना तो अपने आप को लकी समझिएगा। रॉयल एनफील्ड एक्सप्लोरर। अब दोस्तों, आपको जानकर हैरानी होगी कि हमेशा अपने बड़े पावरफुल इंजन के लिए जानी जाने वाली रॉयल एनफील्ड ने 1985 में जर्मन Bike मेकर जुंडाप के साथ कोलैबोरेशन करके अपने छोटे इंजन वाली Bike को भी लॉन्च किया था। जी हां, इस motor cycle में 50 सीसी का 2 स्ट्रोक एयर कूल्ड इंजन दिया गया था, जो कि 3 स्पीड गियर बॉक्स के साथ आता था। और ये Bike 1 लीटर पेट्रोल में 65 से 75 किलोमीटर तक का आसानी से माइलेज निकाल लेती थी। इतना ही नहीं, कई एक्सपेरिमेंट के मुताबिक अगर इस Bike को 30 किलोमीटर पर आवर की कांस्टेंट स्पीड पर चलाया जाए तो ये Bike 90 kmpl इतना माइलेज निकाल कर देती थी। और 9 साल बेचने के बाद कंपनी ने 1994 में इस छोटे से Bike का प्रोडक्शन बंद कर दिया। रॉयल एनफील्ड फ्यूरी। इस लिस्ट में ये 80 के दशक की चौथी रॉयल एनफील्ड Bike है, क्योंकि इस Bike के बारे में भी शायद कम लोगों को ही पता होगा। दरअसल यामाहा RX 100 को टक्कर देने के लिए कंपनी ने 1988 में इस Bike को लॉन्च किया था। Black 6 star alloy wheels, chrome exhaust और हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक इस Bike के कुछ खास फीचर्स थे। वहीं इसमें 163 सीसी का इंजन दिया गया था, जो कि 15 ब्रेक हॉर्स पावर जनरेट करता था। हालांकि इतनी खास होने के बावजूद इस motor cycle को ग्राहकों से ज्यादा प्रतिक्रिया नहीं मिली और आज असल में RE fury को देखना काफी दुर्लभ है। चलिए दोस्तों, अब जावा कंपनी की उन Legendary bikes के बारे में जानते हैं जिन्हें ज्यादातर लोग भूल चुके हैं।
जावा 250 टाइप 353 1962 में आइडियल जावा लिमिटेड कंपनी ने इस मोटरसाइकिल को लॉन्च किया था और जब तक कंपनी का मैसूर वाला प्लांट पूरी तरह से रेडी ना हो जाए तब तक इसे कंप्लीटली नॉकडाउन यूनिट के रूप में इंपोर्ट किया जाता था और फिर मैसूर प्लांट में असेंबल करके बेचा जाता था। हालांकि फिर जैसे Bike की लोकप्रियता और बढ़ी तभी कंपनी ने इसे इंडिया में मैन्युफैक्चर करना शुरू कर दिया। इस मोटरसाइकिल में 248 सीसी का इंजन मिलता था जो 12 ब्रेक हॉर्स पावर जनरेट करता था। हालांकि 1973 में कंपनी ने इस मॉडल का प्रोडक्शन बंद कर दिया। जावा SD 350 यानी 350 राजदूत 350 को टक्कर देने के लिए कंपनी ने अपनी इस 350 सीसी Bike को लॉन्च किया था। ट्विन सिलेंडर इंजन वाली ये bike 21 brake horse power generate करती थी, जो कि राजदूत 350 की 30 ब्रेक हॉर्स पावर के सामने तो काफी कम था। खैर, ये मोटरसाइकिल 3.8 सेकंड में 0 से 60 किलोमीटर की रफ्तार पकड़ लेती थी और इसकी टॉप स्पीड भी 125 किलोमीटर पर आवर हुआ करती थी। अब दोस्तों, शुरुआत में SD 350 और कंपनी की अन्य बाइक्स ने काफी अच्छी सेल की, लेकिन फिर 90s के दशक का अंत आते आते सेल्स नंबर काफी कम होने लगे और 1996 में कंपनी ने अपने सभी बाइक्स का प्रोडक्शन बंद कर दिया। हालांकि 2022 में जावा और SD के नए मॉडल्स के साथ कंपनी ने फिर से कमबैक किया है। साथियों, अब हीरो की एक ऐसी भूली बिसरी Bike के बारे में बात करते हैं जो थी तो कमाल की, लेकिन ग्राहकों पर अपना जादू नहीं चला पाई। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं हीरो BMW Funduro 650 bike की। मारुति एस्टीम को कड़ी टक्कर देने के लिए 1996 में हीरो ने अपनी इस पहली एडवेंचर Bike को लॉन्च किया था। इस मोटरसाइकिल में 652 सीसी का इंजन था जो कि 48 हॉर्स पावर और 57 न्यूटन मीटर का पीक टॉर्क जनरेट करता था। वहीं इस स्टाइलिश Bike में sporty look, dual disc brake, बड़ी विंडशील्ड और अपसाइड एग्जॉस्ट जैसे खास फीचर्स थे। लेकिन आप ये जानकर हैरान हो जाओगे कि कंपनी ने इस फुल्ली फीचर्ड मोटरसाइकिल को करीबन 5 लाख रुपए की कीमत में लॉन्च किया था और उस जमाने में एक Bike पर ग्राहक इतने ज्यादा पैसे खर्च करने को तैयार ही नहीं थे, इसीलिए ये Bike उतनी चल नहीं पाई। आखिर में दोस्तों, बजाज कंपनी की सिर्फ यादों में बसने वाली Bike की बात करते हैं जिसका नाम है बजाज SX Enduro. 1994 में बजाज ने अपनी ऑफ रोडिंग Bike कावासाकी KB 100 को मॉडिफाई करके इसके ऑन रोड वर्जन को SX Enduro के नाम से लॉन्च किया। 100cc के 2 स्ट्रोक इंजन वाली ये Bike अपने उठे हुए मडगार्ड और टेल लाइट सेक्शन की वजह से मार्केट में मौजूद अन्य Bike से अलग दिखती थी, लेकिन ग्राहकों ने इस डिफरेंट लुकिंग Bike में ज्यादा इंटरेस्ट ही नहीं दिखाया और शुरुआती दिनों में ही कंपनी के लिए इसे बेचना काफी मुश्किल हो गया था।
इसीलिए ये motorcycle सुपर रेयर Bike बनकर सिर्फ कुछ लोगों की यादों में ही रह गई है। तो दोस्तों, आपको कैसी लगी ऐसी लेजेंडरी बाइक्स? क्या याद आ रही है कोई Bike जो आपने चलाई हो जिसे हमने इस लिस्ट में मिस कर दिया हो? अगर हाँ तो कमेंट सेक्शन में उसका नाम जरूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करने के साथ साथ हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए। और अगर आप पुराने समय के स्कूटर, मोपेड और गाड़ियों को भी देखकर अपनी यादें ताज़ा करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से हमारे उन खास वीडियोस को भी जरूर देखिएगा। साथ ही साथ कमाल के वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले घंटे को जरूर दबा दीजिएगा। धन्यवाद।